नमस्कार दोस्तों आपका आपने वुटू चैनल इन्फोट्यू में स्वागत है आज हम आपके लिए लेकर आएक इन्फोट्यू टॉपिक और इन्फोट्यू इन्फोर्मेशन जो कि हमने लास्ट टाइम जो फ्यूडियो बना था कि लर्नेथॉन 2022 आज हम बताएंगे कि रेजिस्ट्रेशन होने के बाद की प्रोसेस क्या होती है तो चलो चल्स देहे अपने मोबाईल स्क्रीन पर तो सबसे पहले आपको ICTs Academy लर्ने थान 2022 का कन्फोर्मेशन मेल आता है तो चले चलते हैं हमारे मेल बॉक्स में वह देखते हैं वह मेल मेल में जाने के बाद यहाँ पर आपको मेल देखाते हैं वह मेल कुछ इस तरह से दिखाई देगा ICTs Academy से हमेल आ चुका है यहाँ पर मेल में हमें student login URL और login ID और login password दिखाई देगा और email आने के बाद ही अब student login पर जाकर अपना user ID और password एंटर करके आप व्यूस्पाइट के अंदर वेबसाइट के अंदर आप login हो सकते हैं तो चलो चलते हैं student login इस URL पर तो इस URL इस URL कि लिंग हमने already description box में भी दे हुए है आप जाकर check कर सकते हैं उस website पर आने के बाद यहां पर आपको इंटरीवर user ID और पास्वड पूच जाएगा चलो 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 हम यहां पर दालते हैं हमारा user ID और password जिसके हमने save किया है तो इंटर करने के बाद नीचे sign in का button दिखाए देगा उस पर click करें उस पर click करने के बाद website open हो रहे है तब तक लिएट कीजिए यहां पर आपको चलो हम देखने के लिए desktop side mode करते हैं मतलब आपको खिक से दिखाए देगा पर फिर से login का आ रहा है तो चलो चले फिर से login करते हैं आप में sign in करेंगे सब्सक्राइब आपको आपका उपर नाम दिखाए देगा जैसे कि हमारा केस में आपको अपर नाम दिखाए देगा उसके बाज्यू में आप एक एक certificate course complete करेंगे वह certificate यहां पे अपलोड़ कींजिये जिरो certificate अपलोड दिखाते हैं वहाँ पे क्लिक करने के बाद आप अपने certificate अपलोड़ कर सुथे जैसे भी आप complete करेंगे और कॉर्स वहाँ पे complete course का credit भी increase होगा और यहाँ पे जब भी आप Microsoft का कोई कोर्स करते हैं तो आपको पता है कि Microsoft किसी को भी फ्री कोर्स प्रोवाइड नहीं करता तो इसके लिए यहां हमें यहां पर दिया है जो कोड हम इंटर करने के बाद हमें Microsoft का वो कोर्स कि तरफ से एविलेबल होगा तो नीचे चाल कर जानते हैं परे कर्ते में . इस सब के बारे में तो चलो चलते हम student guide पर student guide हमने डाउनलोड किये है तो चलो चलते हम अपने student guide पर आपको पता थे आगे की information वेट केज़े student guide ओपन हो रहा है student guide की पेड़े पाप वह से आपने profile से डाउनलोड कर सकते है जैसके हमरा case में हमने already की हुए तो यहाँ पे आपको सब detailed information दी हुए है कि how to login in your course and how to complete your course आप एक एक course जिस वेबसाइट पर मतलब for example Microsoft का आपको course करना है तो सबसे पहले आपको Microsoft के official website पर जाके आपको आपका user ID और password बनाना होगा और उसके बाद आपको course करना होगा तो इसमें आपको सब detailed information दी है इस PDF में पता है program guidelines Microsoft automation मतलब जो भी आप course आपने registration करते वक्ट चूश के है उसकी पूरी detailed information इसमें दी है तो इस PDF में पूरा detailed knowledge दिया है तो जैसे कि हम जानेंगे Microsoft का first course है Microsoft का हमने जो दिया है वह उसका time duration दिया है Microsoft data fundamental यह 5 hours और 59 minute का course है plus Microsoft power platform fundamentals 7 hour 11 minute का course है तो कईसी login किया जाता है इस website में कैसी login किया है step first आप Microsoft.com इस website पर official website पर जाएए इस website के भी आप लिंक URL दी हुई है उसके बाद यहापे आप अपना इंटरी और email ID दारकर next कर सकते नेक्स करने के बाद आपको वहापे create account करना होगा create account करने के बाद आपने वहापे एक email ID इंटर कीजे उसके बाद वहापे आपको password भी शुड़ बानना होगा पास्वर बनाने के बाद आपने profile वहापे बन जाएंगे profile बन जाने के बाद आप अपना course वहापे complete कर सकते जैसे ही आप Microsoft पर अपना course complete करेंगे आपको Microsoft से certificate provide किया जाएगा और वह certificate आप Learnathon पर आकर submit कर सकते और फिर वह Learnathon आपको Learnathon का platform जहें के वह जो platform है वह आपका certificate verified करेगा और Learnathon platform पर facilitate है कि जब 12 course में आपको 5 course करने है करने है मतलब इस मन्त के ending तक ending से पहले आपको वह 5 certificate course करने है मतलब 30 September से पहले आपको वह 5 course करके वहापे upload करने होगे उसके बाद आपको Learnathon का 2022 का main certificate दिया जाएगा यहापे पूरी course की पूरी detail information है यह course most important है जो भी student हमारे free certificate scores को दून रहे तो वह इस फीडियो को इस information को हमारे seriously लेंगे और इसका लाब उटाएगे तो यह website जो है जो platform में प्रोवाइड करता है यह बहुत अच्ची information और बहुत अच्ची scores प्रोवाइड करता है जो कि आप जब कभी आपना education पूरा करने के बाद जब आप interview देने जाते है तो आपनी profile भी built होनी होगी और आपको आपको industry में जो काम करने का work है उसका experience भी इस में से आएगा मतलब आपको जो actual में काम करना होता है industry में वह भी इस course में दिया है certificate में बता है आपको हमारा इनफोट्य फीडियो पसंद आया फीडियो पसंद आया तो फीडियो को like कीजे अपने friends के साथ share कीजे और चैनल को subscribe कीजे उसे के साथ बेल आइकन प्रेस करना ना बोले यानि जब भी हमारी चैनल पर नया वीडियो अपलोड करेंगे तो सबसे पहले आपकी तो चलो चलते हैं मिलते हैं ऐसे एक इन फोट्यू तो आपक के साथ हुआ